नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका NEWZ WORLD INDIA में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं Uttar Pradesh की खबरों पर। सिंगरौली जिले में पुलिस ने एटीएम हैकर गिरोह को पकड़ने में सफलता हासिल की है। पुलिस ने एटीएम कार्ड को क्लोन करके लोगों के खाते से लाखों रुपए निकालने वाले गिरोह के 3 बदमाश को पकड़ा है। ये गिरोह कई लाखों रुपए का चूना लोगों को लगा चुका है। पुलिस ने बदमाशों को जेल भेज दिया। और वहीं गाजीपुर में पुलिस ने अवैध शराब फैक्ट्री पर छापा मारकर एक बदमाश को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने मौके से 63 पे-, पेटी अवैध शराब, 3400 लीटर स्प्रिट और रैपर बरामद किया है। फिरोजाबाद में एक 21 वर्षीय युवक का स्कॉर्पियो के ऊपर स्टंट करते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था, जिसके बाद ट्रैफिक पुलिस ने शख्स का चालान काट दिया। और वहीं फिरोजाबाद में दबंग द्वारा अपनी बाइक से वृद्ध की साइकिल में टक्कर मार दी, फिर साइकिल उठा उठाकर कई बार साइकिल को जमीन पर पटका। सारी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। पुलिस ने तत्काल कार्रवाई करते हुए 5 धाराओं में आरोपी नमन के खिलाफ कार्रवाई की है। फिलहाल आरोपी पुलिस कैद में है। मेरठ में वाटर प्लांट की आड़ में शराब फैक्ट्री चलाई जा रही थी, जिसके बाद पुलिस ने छापेमारी की और मौके से भारी मात्रा में अंग्रेजी शराब, देसी शराब, रैपर, ढक्कन, हॉलमार्क भी बरामद किए हैं। फिलहाल पुलिस मामले की आगे की कार्रवाई कर रही है। बिजनौर में इंसानियत को शर्मसार कर देने वाला एक मामला सामने आया है। दरअसल जंगल में एक मासूम मिलने से हड़कंप मच गया। सूचना पर चाइल्ड हेल्पलाइन और मौके पर पहुंची पुलिस ने बच्चे को अस्पताल में भर्ती करा दिया। आगामी त्योहार के मद्देनजर खाद्य विभाग द्वारा लखनऊ से आई फूड सेफ्टी वैन ने शहर के विभिन्न पॉइंटों पर खड़े होकर लोगों को खाद्य सुरक्षा के उपाय बताए और खाद्य पदार्थों के नमूने भी टेस्ट किए हैं। फूड सेफ्टी वैन का उद्देश्य लोगों को खाद्य सुरक्षा के बारे में जागरूक करना है। और वहीं Rampur की सड़कों पर Cycle Rally निकालकर सपा अध्यक्ष ने भाजपा सरकार को करारा जवाब देते हुए कहा कि न्याय अभी बाकी है। आजम खान और उनके परिवार पर जुल्म किया गया है, जिसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। भाजपा सरकार लगातार सपा के लोगों पर हमला कर रही है। Uttar Pradesh के कौशाम्बी में 4 महीने पहले एक महिला ने तंत्र मंत्र के चक्कर में अपने पति और बच्चे की जान ले ली थी, जिसके बाद महिला को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। फिलहाल महिला की तबीयत खराब होने पर उसकी मौत हो गई है। खबर गाजीपुर से है, जहां पर एसटीएफ और पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। एसटीएफ पुलिस और आबकारी विभाग की टीम ने एक स्कूल पर छापा मारकर अवैध शराब की फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। पुलिस ने छापा मारकर मौके से 4 बदमाशों को भी किया गिरफ्तार। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहिए NEWZ WORLD INDIA के साथ। नमस्कार।